किसने बोला समोसे सिर्फ़ बाहर के ही अच्छे लगते हैं? कभी घर पे भी बना के खाओ, बाहर वाले समोसे ही खाना भूल जाओगे। सबसे पहले समोसे के लिए आलू रेडी कर लेंगे। एक कढ़ाई में तेल गरम कर लेंगे, उसमें डालेंगे कद्दूकस किया हुआ अदरक और कुटी हुई साबुत धनिया, खुशबू आने तक भून लेना है। अब डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक स्वाद अनुसार। 10 से 15 सेकंड के लिए इसे भून ले। अब इसमें डालेंगे बॉइल्ड और मैश किए हुए आलू, बहुत सारा बारीक कटा हुआ धनिया, रोस्ट किए हुए मूंगफली के दाने और Garam Masala Powder. दो से तीन मिनट के लिए इन सबको अच्छे से भून लेना है। अब एक कप मैदा में Kalaunji और Ajwain डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक। ऊपर से डालेंगे one third cup refined oil. Maida और तेल की क्वांटिटी परफेक्ट होनी चाहिए, वरना समोसे अच्छे नहीं बनेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम समोसे के लिए सख्त डो रेडी कर लेंगे। अब इस आटे को ढक कर करीब 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। 10 मिनट हो गए हैं, मैं छोटे छोटे समोसे बना रही हूँ, इसलिए लोई मैंने छोटे छोटे लिए हैं। ना बहुत ज़्यादा मोटा और ना बहुत ज़्यादा पतला हमें बेलना है। एक तरफ़ से हल्का लंबा बेलें ताकि समोसे को हम शेप दे पाएँ। दो ज़रूरी बात, पहला, समोसे को पानी लगाकर ही सील करना है, वरना फ्राई करते वक्त ये फट भी सकता है। और दूसरा, समोसे फिल करके इसे 10 मिनट के लिए खुली हवा में छोड़ दें और फिर फ्राई करें। इससे फ्राई करने के बाद समोसे पर बबल्स नहीं होंगे। मैंने एक कप मैदा से करीब 20 से 25 छोटे-छोटे समोसे बनाए हैं। फ्राई करने के लिए तेल को हल्का गुनगुना गर्म कर लें। अब इसे लो से मीडियम फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। घर पर बना गर्मा गर्म समोसे चाय के साथ एंजॉय करें।